बॉलीवुड अभिनेता नवाजुद्दीन सिद्दीकी अभिनीत फिल्म हरामखोर को फिल्म प्रमाणन अपीलीय न्यायाधिकरण ने पास कर दिया है। इस फिल्म का निर्देशन श्लोक शर्मा ने किया है। गुनीत मोंगा के प्रोडक्शन बैनर सिखाया एंटरटेनमेंट के आधिकारिक फेसबुक पेज पर पोस्ट किया गया कि यह अच्छी खबर है। श्लोक शर्मा की पहली फिल्म हरामखोर को आखिरकार एफसीएटी द्वारा ऐतिहासिक फैसले में मंजूरी दे दी गई है। फिल्म का निर्माण अनुराग कश्यप, फिरोज आलमीर, अचिन जैन और गुनीत गोंगा ने मिलकर किया है। आपको बता दें कि फिल्म हरामखोर की कहानी गुरु और शिष्य के रोमांस के इर्द गिर्द घूमती है, इसलिए इसे फिल्म प्रमाणन बोर्ड ने प्रमाणित करने से मना कर दिया था। फिल्म हरामखोर अगले साल 13 जनवरी को सिनेमाघरों में आएगी।